समाजशास्त्र में एक डिबेट है घुर्रे वेरियर घुर्रे एल्विन डिबेट, जिसमें गोविंद सदाशिव घुर्रे, जिन्हें समाजशास्त्र के पितामह कहा जाता है, भारतीय समाजशास्त्र के, वे और एक थे वेरियर एल्विन जो कि इंग्लैंड से आए हुए थे इंडिया में। आ, इन दोनों के बीच का एक डिबेट की जब हम बात करते हैं तो जीएस घुरे जो एक अपर कास्ट से बिलोंग करते थे, जैसे मैंने पहले भी कहा कि समाजशास्त्र के ऊपर एक हमेशा से अपर कास्ट का ही प्रभुत्व रहा है। तो आदिवासी हैं, उनका अपनी उनकी अपनी एक अलग पहचान है, उनका अपना एक अलग धर्म है, उनकी अलग संस्कृति है, उनके अपने अलग रीति रिवाज है, अपने देवी देवता है। तो मेरा जो मानना है कि आदिवासी बिल्कुल भी हिंदू नहीं है। आ, उनकी एक अपनी अलग आस्था है, अपने अलग विश्वास है, धर्म अलग है और इसे हम किसी भी तरह से हिंदुइज्म के साथ जोड़कर नहीं देख सकते। रीति रिवाजों की बात कर लीजिए, हिंदू धर्म में लोग डेड बॉडीज को जलाया जाता है, वही हमारे आदिवासी समाज में दफनाया दफनाया जाने की परंपराएं हैं। जो विवाह विवाह की जो परंपरा है, जो हिंदू मैरिज एक्ट की जब बात करते हैं तो हिंदू मैरिज की जो रीति रिवाज है वो अलग है और आदिवासियों की मैरिजेस के रिवाज भिन्न भिन्न तरह के हैं। तो हम बिल्कुल नहीं कह सकते कि आदिवासी हिंदू हैं। उनके देवत का जो इतिहास रहा है आज तक का, वो हमेशा से ब्राह्मणवाद और बुद्ध जो श्रमण परंपराएं रही है उनके आ, के कन्फ्लिक्ट का इतिहास रहा है, उनके दोनों का प्रतिद्वंदिता का इतिहास रहा है। तो हमें ये तय करना होगा कि हमें किस ओर जाना चाहिए, क्या हमें शोषक लोगों के साथ जाना चाहिए या जो इक्वलिटी के लिए लड़ रहे हैं, जो लोग एक समतामूलक समाज के लिए लड़ रहे हैं, जो कि तमाम आदिवासी महापुरुषों का भी सपना था कि वे लोग आ, बिल्कुल भी आदिवासी समाज के प्रतिनिधि नहीं हो सकते, भले ही वे शेड्यूल ट्राइब के रिजर्व सीट जीते हुए हैं, क्योंकि वे लोग किस कहीं ना कहीं जो एजेंडा जो सवर्ण पार्टियों द्वारा या किसी भी अन्य राजनीतिक पार्टी द्वारा चलाया जाता है, केवल उन्हीं के इशारों पर काम करता है।
इस देश के अंदर शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी समुदाय पचासी प्रतिशत है और इसी के साथ साथ इस देश में सवर्ण समाज है जो कि अपने आप को पंद्रह प्रतिशत में देखता है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य है। ऐसे में कुछ लोग जो है वो इस माइनॉरिटीज़ को मेजॉरिटी बनाने के लिए हिंदू बनाने का कार्यक्रम चला रहे हैं और बेशक वह कार्यक्रम जो है वो ब्राह्मणवादी विचारधारा से बिलोंग करता है और इसके इसकी तमाम जड़ें जो है वो आरएसएस में आपको दिखाई देती है। तो एक आवाज़ दूसरी तरफ से यह भी आता है कि आदिवासी जो है वो हिंदू नहीं है, आदिवासी इस बात को लेकर आंदोलन भी कर रहा है। इस बात में कितनी इस बात की जड़ तक पहुँचने के लिए आज हम चर्चा करने वाले हैं। शुभम अहाके हमारे साथ हैं। तो जय भीम शुभम अहाके। शुभम अहाके जो है वो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, सोशियोलॉजी के छात्र हैं, समाजशास्त्र के छात्र हैं।
और आदिवासी कम्युनिटी से आते हैं। तो आज हम सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आप एक आदिवासी कम्युनिटी से आते हैं और सोशोलॉजी पढ़ने का आपके जहन में क्यों आया? क्योंकि सोशोलॉजी जो है वो ख़ास तौर पे फुले शाहू बाबा साहब ये या फिर दलित स्टडी इसमें आता है। तो फिर एक आप, आपको क्यों लगा कि एक आदिवासी छात्र होने के नाते हायर एजुकेशन में आपने इस प्रकार के विषय को चुनना चाहिए?
देखिए, जब हम बात करते हैं एकेडमिक्स की, तो एकेडमिक्स में जब हम समाज सामाजिक विज्ञानों की बात करते हैं, जिसमें हम इतिहास पढ़ते हैं, पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं, समाजशास्त्र पढ़ते हैं, इकोनॉमिक्स भी पढ़ते हैं, तो जब हम इन विषयों का अध्ययन करते हैं, इन साइंसेस का जब हम अध्ययन करते हैं, तब हमने देखा है कि सबसे पहले जहाँ पर यहाँ के अपर स्ट्रेटा, यानी जो एक सवर्ण समाज के लोगों ने जो अपना इतिहास लिखा, समाजशास्त्र की जो सामाजिक थ्योरीज बनाई गई, वो भी उसी ब्राह्मणवादी नज़रिए से बनाई गई है। यहाँ का इतिहास एक ब्राह्मणवादी नज़रिए से लिखा गया। उसके बाद जब हम समाजशास्त्र पढ़ते हैं तो उसमें एक टर्म आता है सबाल्टर्न स्टडीज़ का। सबाल्टर्न स्टडीज़ वो हैं कि जिनका इतिहास अब तक नहीं लिखा गया, उनका एक अल्टरनेटिव देना है, मतलब सब प्लस अल्टरनेटिव। तो यहाँ से जो सबाल्टर्न की जो बात आती है, जो ग्रामसी ने जिस शब्द की उत्पत्ति करते हुए इसको आगे बढ़ाया कल्चरल सेंस में, उनका ये मानना था कि आर्थिक रूप से तो अलग-अलग तबके पिछड़े हो सकते हैं, लेकिन जब हम सामाजिक पिछड़ेपन की बात करते हैं तो हमारे समाज में, एक ही समाज में कई सारे ऐसे विभिन्न तबके होते हैं जो जिन्होंने अब तक अपना इतिहास नहीं लिखा, जिनका अपने, जिनके विचारों को अब तक तवज्जो नहीं दी गई है। तो इसी वजह से हमें जो खास कर जो सबाल्टर्न ग्रुप्स हैं, जो पिछड़े तबके हैं, दलित तबका हो गया, आदिवासी तबका हो गया, विभिन्न तरह के ओबीसी तबका हो गया, क्योंकि ओबीसी में भी कई सारे डिविजन्स हैं। जैसे कुम्हारों का, कुम्हारों की अपनी एक नई अलग सोच होगी, यादवों की अपनी एक अलग सोच होगी, जो कुनबी हैं उनकी एक अलग सोच होगी। तो इसी के साथ हर एक समाज को अपना एक अल्टरनेट इतिहास, जो उनका उनका जो सोचने की पद्धति है, उनके द्वारा इतिहास लिखकर उसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। इसलिए मैंने सोचा, तो मैंने इसी विचार से समाजशास्त्र की ओर मैं आया, ताकि जो आदिवासी समाज का क्या नज़रिया है समाज को लेकर, वो किस तरह से दुनिया और देश को देखता है, इसका एक बेस्ट अल्टरनेटिव मैं दे सकता हूँ। इस आशा से मैं समाजशास्त्र की ओर आया।
तो आप समाजशास्त्र में सामाजिक मुद्दों पर भी आपने चर्चा इस पर पढ़ा भी होगा। तो खासकर हम आदिवासी कम्युनिटी की बात करेंगे, संपूर्ण देश के अंदर जिस प्रकार से आदिवासी जीवन यापन करता है, तो कहीं-कहीं पर उन वो मुख्य धारा में दिखाई देता है, कहीं पर नहीं दिखाई देता है। ऐसा कुछ आपके ध्यान में आया है या फिर आपकी पढ़ाई में आया है कि आदिवासी समाज की जो आर्थिक समस्या है, सामाजिक समस्याएं हैं, राजनीतिक समस्याएं, इनको आपने पढ़ा है?
जी हाँ, मैं इस पर बताना चाहूँगा। जैसे आपने कहा कि आदिवासी समुदाय का कुछ हिस्सा पढ़ाई में आगे दिखता है, सरकारी नौकरियों में आगे दिखता है, लेकिन कुछ हिस्सा एक ऐसा है जो आज भी बहुत ही पिछड़ेपन के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। तो हम आप देखते हैं पहले कि जो सबसे ऊपर जा चुके आदिवासी है वो कौन है। आ, तो इसमें मैं दो खासकर मुख्यतः दो कम्युनिटीज़ का नाम लेना चाहूँगा। एक तो मीणा समुदाय जो राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ भागों में आपको मिलेगा, मुख्य रूप से राजस्थान में। वहाँ पर मीणाओं की स्थिति काफ़ी अच्छी है, वो शुरू से ही काफ़ी मजबूत रहे हैं सामाजिक और आर्थिक तौर पर भी। और दूसरा एक दूसरे कम्युनिटी की मैं बात करूँगा जो गोंड जनजाति है, और उसमें भी गोंड जमाती में भी आ, उसका एक अपर स्ट्रेटा जिससे राजगोंड कहा जाता है। गोंड जब हम आ, देखते हैं कि गोंड लोग बहुत आगे आ, कुछ कुछ लोगों का उदाहरण देकर हम देखते हैं कि गोंड लोगों की स्थिति थोड़ी अच्छी हो चुकी है, लेकिन मैं यहाँ पर यह स्पष्ट करना चाहता हूँ कि सारे गोंडों की नहीं, वो केवल राजगोंडों की स्थिति की हम बात करेंगे, क्योंकि राजगोंडों के पास अपनी आ, अपना साम्राज्य भी रह चुका है। गोंडवाना साम्राज्य की पृष्ठभूमि हम देखेंगे, उनके बड़े बड़े जमींदार रह चुके हैं, राजा महाराजा रह चुके हैं, इसकी वजह से उनके पास एक सोशल कैपिटल पहले से डेवलप हुआ था। जैसे हम नागपुर शहर की जब बात करते हैं तो नागपुर शहर के जो संस्थापक थे आ, शेख बख्त बुलंद शाह उइके, जो कि बाद में मुस्लिम हो चुके थे, इसलिए शेख आ, आ, कहा जाता है। आ, तो वे भी एक राजगोंड परिवार से ताल्लुक़ रखते थे, जिन्होंने बाद आ, बाद में उन्हें भी आ, मुस्लिम तबके में भी एक सवर्ण मुस्लिम की तरह ट्रीट किया गया उनके परिवार को। और यहाँ तक कि यदि हम आ, बात करें जो आ, कई सारे समाजशास्त्री भी इसको आ, जब तीन भागों में बांट कर देखते हैं, आ, एक वो जो पूरी तरह से हिंदू सोसाइटी के साथ असिमुलेट हो चुके हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो जिन्हें जो हिंदू सोसाइटी में एक अच्छी आ, आ, मजबूती रखते हैं और वो हिंदू समाज में भी काफ़ी सम्मान उनको मिलता है। आ, और कुछ ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा पिछड़े हुए हैं, जिनकी मैं बात करूंगा। आपने गढ़चिरौली में सुना होगा कि गढ़चिरौली में आतराम घराना था अहेरी के दौरान, लेकिन उसी अहेरी के इलाकों में जहाँ पर आतराम घराना, आतराम राज घराने का शासन था और वहाँ पर उन्होंने काफ़ी उनके बड़े बड़े महल आपको दिखेंगे, बड़ी बड़ी ज़मीनें दिखेंगी।
गढ़चिरौली में।
जी हाँ, गढ़चिरौली में, अहेरी में आतराम राजघराने की। लेकिन उसी गढ़चिरौली में महाराष्ट्र के सबसे अधिक पिछड़ी आदिवासी जनजातियां रहती हैं।
हाँ, इसीलिए मुझे थोड़ा आश्चर्य लगा कि गढ़चिरौली जो है सबसे ज़्यादा पिछड़ा क्षेत्र माना जाता है और नक्सलाइट करके भी उसे पहचाना जाता है।
जी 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 जी। उसी इलाके में बहुत काफ़ी मतलब इतने बड़े राजा है कि उनके बच्चे इंग्लैंड में पढ़ते हैं, इंग्लैंड में पढ़ वहाँ से पढ़ाई करके वो पॉलिटिक्स करते हैं। अभी बीजेपी में भी काफ़ी मंत्री पद उनके पास रह चुका है, कांग्रेस के दौरान भी उनके पास मंत्री पद था।
तो उसी इलाके में जब हम ट्राइबल्स की बात करते हैं तो शेड्यूल्ड ट्राइब में कुछ ट्राइबल्स को प्रिमिटिव वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स का दर्जा दिया गया पीवीटीजी। ये अत्यंत पिछड़े हुए ऐसे जिन जिन जिनका पिछड़ापन बहुत अधिक है और साथ ही साथ उनकी संख्या लगातार घटती जा रही है, जिन्हें प्रिमिटिव वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स कहा जाता है। महाराष्ट्र में तीन ट्राइबल ग्रुप्स है, एक कातकरी हैं जो कोकण की किनार पट्टी पर है और चंद्रपुर यवतमाल की तरफ है कोलाम ट्राइब और गढ़चिरौली में आपको मिलेंगी माड़िया ट्राइब। गढ़चिरौली में हम देखते हैं कि वहाँ पर आत्राम घराना काफ़ी समृद्ध घराना है और वही दूसरी ओर उसी गढ़चिरौली में प्रिमिटिव वल्नरेबल ट्राइबल्स ग्रुप जो सबसे पिछड़े हुए हैं वो माड़िया जनजाति का भी वही निवास स्थान है। तो आप देख सकते हैं कि शेड्यूल्ड ट्राइब में ही कितना ज़्यादा डिफरेंस आपको दिख सकता है।
अभी जैसे अब ये तो हो गया उनकी सामाजिक स्थिति, लेकिन धार्मिक मान्यताएँ भी कुछ है आदिवासी कम्युनिटी की। लेकिन तमाम देश के अंदर ये देखा जाता है कि दलित कम्युनिटी में से कुछ लोग को छोड़ दिया जाए तो वो तमाम लोग हिंदू है। वैसे ही ओबीसी कम्युनिटी को भी हिंदू करार दिया जाता है, तो आदिवासी कम्युनिटी को भी हिंदू कहा जाता है। लेकिन आदिवासी समाज जो है लगातार प्रोटेस्ट के माध्यम से ये कह रहा है कि हम हिंदू नहीं हैं और हमें हिंदू ना कहे, ये क्या मामला है?
हाँ देखिए समाजशास्त्र के हम फिर से मैं समाजशास्त्र विषय पर आता हूँ क्योंकि शुरुआत समाजशास्त्र विषय से हुई थी। समाजशास्त्र में एक डिबेट है, घुर्रे वेरियर घुर्रे एल्विन डिबेट, जिसमें गोविंद सदाशिव घुर्रे, जिन्हें समाजशास्त्र के पितामह कहा जाता है भारतीय समाजशास्त्र के, वे और एक थे वेरियर एल्विन जो कि इंग्लैंड से आए हुए थे इंडिया में। आ, इन दोनों के बीच का एक डिबेट की जब हम बात करते हैं तो जीएस घुर्रे जो एक अपर कास्ट से बिलोंग करते थे, जैसे मैंने पहले भी कहा कि समाजशास्त्र के ऊपर एक हमेशा से अपर कास्ट का ही प्रभुत्व रहा है, तो उन्होंने आ, कहा कि आदिवासी जो है वे पिछड़े हुए हिंदू हैं, उनका कोई अलग धार्मिक पहचान नहीं हो सकती। लेकिन वेरियर एल्विन जो कि इंग्लैंड से आए हुए थे, उन्होंने सीधे सीधे कहा कि नहीं, आ, जो आदिवासी हैं उनका अपनी उनकी अपनी एक अलग पहचान है, उनका अपना एक अलग धर्म है, उनकी अलग संस्कृति है, उनके अपने अलग रीति रिवाज है, अपने देवी देवता हैं। इस डिबेट को समाजशास्त्र में घुर्रे एल्विन डिबेट के नाम से काफ़ी ज़बरदस्त बहस के रूप में देखा जाता है। तो मेरा जो मानना है कि आदिवासी बिल्कुल भी हिंदू नहीं है, आ, उनकी एक अपनी अलग आस्था है, अपने अलग विश्वास है, धर्म अलग है और इसे हम किसी भी तरह से हिंदुइज्म के साथ जोड़कर नहीं देख सकते।
किस आधार पर ऐसा कहा जाता है?
आ, आप देखिए, आप आ, किसी भी आधार को ले लीजिए, रीति रिवाजों की बात कर लीजिए, हिंदू धर्म में लोग आ, डेड बॉडीज़ को जलाया जाता है, वही हमारे आदिवासी समाज में दफनाया दफनाया जाने की परंपराएँ हैं। जो विवाह विवाह की जो परंपरा है, जो हिंदू मैरिज एक्ट की जब बात करते हैं, तो हिंदू मैरिज की जो रीति रिवाज है वो अलग है और आदिवासियों की मैरिजेस के रिवाज भिन्न भिन्न तरह के हैं। तो हम बिल्कुल नहीं कह सकते कि आदिवासी हिंदू हैं, उनके देवी देवता भी अलग है।
अच्छा, राजनीतिक अगर स्थिति की बात की जाए आदिवासी कम्युनिटी की, तो आदिवासी कम्युनिटी जहाँ पर खासकर रिजर्व सीटें हैं वहाँ पर तो आदिवासी कम्युनिटी जो है वो अपने आप में अच्छा प्रतिनिधित्व पा रहा होगा, या फिर आप कोई बैकवर्डनेस देखते हैं क्या, कैसे देखते हैं इसे?
देखिए, जब हम रिजर्वेशन की बात करते हैं तो हमें सीधा-सीधा ये बात समझ समझनी चाहिए कि वे लोग आ, बिल्कुल भी आदिवासी समाज के प्रतिनिधि नहीं हो सकते, भले ही वे शेड्यूल्ड ट्राइब के रिजर्व सीट जीते हुए हैं, क्योंकि वे लोग किस कहीं ना कहीं जो एजेंडा जो सवर्ण पार्टियों द्वारा या किसी भी अन्य राजनीतिक पार्टी द्वारा चलाया जाता है, केवल उन्हीं के इशारों पर काम करता है।
ये पूना पैक्ट का ही नतीजा है कि जो शेड्यूल कास्ट में हुआ वो शेड्यूल ट्राइब के साथ भी हुआ।
जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जैसे आप देखिए कि जो बाद में जो नियम है, जब हम संसद में बहसों की बहसों की बात करते हैं, जब वोटिंग की बात आती है, तब हम लोग अपने पार्टी के डिसीजन के खिलाफ वोट नहीं कर सकते हैं, नहीं तो आपकी सदस्यता चली जाएगी। तो यदि आप शेड्यूल्ड ट्राइब की सीट से जीते हैं, आप ट्राइबल्स का प्रतिनिधित्व करने के लिए जीते हैं, तो कम से कम उनके लिए तो आ, ये ये नियम अमान्य होना चाहिए, हाँ, क्योंकि वे लोग तो रिजर्व सीट से आए, स्पेशल प्रोविजंस के साथ वो जीत कर गए हैं, तो उनके लिए भी नियम थोड़े अलग होने चाहिए। लेकिन फिर भी उन्हें वहाँ पर भी पार्टी के डिसीजन के लिए ही बाध्य होना पड़ता है। तो मैं तो ये नहीं मानता कि वो ट्राइबल्स का प्रतिनिधित्व करते हैं, वे केवल अपनी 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 राजनीतिक पार्टियों का ही प्रतिनिधित्व करते हैं।
तो आज की तारीख में आदिवासी कम्युनिटी के पास क्या कोई पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है, ऐसा कुछ देख लगता है आपको?
फिलहाल तो आदिवासी समुदाय को हम यदि हम आदिवासी समुदाय की ही बात की जाए तो वो खुद ही एकजुट नहीं है। तो उसके पास फिलहाल मुझे नहीं लगता कि कोई उस तरह का राजनीतिक संसदीय संसद में संसदीय राजनीति में अगर बात की जाए तो वहाँ मुझे लगता है कि किसी भी तरह का कोई प्लेटफॉर्म उनके पास स्वतंत्र प्लेटफॉर्म भी नहीं है।
स्वतंत्र पर तो फिर ऐसे में तो जुगाड़ करके, मतलब ये कह सकते हैं भाईचारा बनाकर किसी ना किसी के साथ जाना पड़ेगा। तो जिन एजेंडे की बात करें, चाहे फिर वो पांचवीं अनुसूची की बात हो, छठवीं अनुसूची की बात हो, पेशा कायदा की बात हो, या फिर जो जो भी शेड्यूल ट्राइब के ऊपर हो रहे अन्याय अत्याचार उत्पीड़न के खिलाफ अगर बात करना, तो क्या लगता है आपको किसके साथ जाना चाहिए? ये आपका पर्सनल व्यक्तिगत विचार जानना चाहती हूँ।
देखिए, मैं किसी राजनीतिक पार्टी का तो नाम नहीं लूँगा, लेकिन मुझे लगता है कि जब हम राजनीतिक अधिकारों की बात करते हैं, सामाजिक अधिकारों की बात करते हैं, तो जैसे बाबा साहेब आम्बेडकर ने कहा है कि कि जो भारत का जो इतिहास रहा है आज तक का, वो हमेशा से ब्राह्मणवाद और बुद्ध जो श्रमण परंपराएँ रही है उनके आ, के कन्फ्लिक्ट का इतिहास रहा है, उनके दोनों का प्रतिद्वंदिता का इतिहास रहा है। तो हमें ये तय करना होगा कि हमें किस ओर जाना चाहिए। क्या हमें शोषक लोगों के साथ जाना चाहिए या जो इक्वलिटी के लिए लड़ रहे हैं, जो लोग एक समतामूलक समाज के लिए लड़ रहे हैं, जो कि तमाम आदिवासी महापुरुषों का भी सपना था, आ, उनके साथ जाना चाह रहे चाह रहे हैं, तो ये हमें तय करना होगा। और मुझे लगता है कि जब हम फुले शाहू अंबेडकर या बिरसा मुंडा पेरियार की बात करते हैं, तो एक आ, एक मोर्चा जिसमें तमाम तरह के न केवल S C S T O B C community के लोग, बल्कि जो महिलाएँ हैं, जो ट्रांसजेंडर्स हैं, जिनकी बात आज भी नहीं की जाती है, उन लोगों के साथ भी मिलकर आ, एक आ, मजबूत मोर्चा तैयार करना होगा। जैसे अभी आ, एक एकेडमिक्स में एक नया टर्म आ रहा है कि ट्रांसजेंडर्स एज न्यू बहुजन। हाँ, ट्रांसजेंडर्स को भी एक बहुजन विचारधारा के अंतर्गत उन्हें समाविष्ट स, स, हाँ, समाविष्ट करने की बात चल रही है, क्योंकि वे भी इस ब्राह्मणवादी पितृसत्तात्मक समाज में उनका भी बहुत ज़्यादा शोषण हो रहा है और उनके ऊपर बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। तो मुझे लगता है कि उसे भी ध्यान में रखना चाहिए और एक मजबूत मोर्चा शुरू करना चाहिए और अपने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक अधिकारों को हासिल करना होगा।
तो ये भी एक बात, मैं अंतिम सवाल ये जान जानना चाहूँगी आपके साथ कि अब जैसे लोकतंत्र में क्या होता है कि ज़्यादा संख्या वाले जो लोग हैं उन उन्हीं का शासन बनता है। तो ऐसे में अगर आदिवासी कम्युनिटी को या शेड्यूल्ड ट्राइब को अलग किया जाए तो वो अल्पसंख्यक बन जाएँगी। तो फिर अब या तो उस उनके पास ऑप्शन ये है कि या तो वो हिंदू बन जाए या फिर वो किसी भी समतामूलक विचार विचार वाले पार्टियों के साथ अलायंस करके या फिर उनके साथ चले जाए। लेकिन इसके अलावा कोई उपाय योजना आपको लगता है कि आदिवासी कम्युनिटी की सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक इनमें कुछ सुधार हो, इसके लिए कोई उपाय योजना आपने ऐसा कोई पढ़ा है ऐसा कुछ, या फिर आपकी स्टडी में ऐसा कुछ आया है?
मुझे लगता है कि आदिवासियों को सबसे पहले अपने आप में मजबूती प्रदान मजबूत होना पड़ेगा। जो लोग बटे हुए हैं उनको एकजुट होना होगा। और एक्चुअली आदिवासियों की सामाजिक आर्थिक स्थिति बहुत ही ज़्यादा पीछे है। यदि हम बाकी समुदाय को तुलना करें, दलितों की भी यदि तुम तुलना करें, ये दलितों के साथ भी यदि तो हम तुलना करें, फिर भी आदिवासी बहुत पिछड़े हैं। जैसे मैं अभी Ambedkar school of social sciences में डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी में पढ़ाई करता था, तो वहाँ पर मैंने देखा है 2020 में मेरा एडमिशन हुआ था। शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए लगभग वहाँ पर आ, मुझे लगता है कि लगभग 15-16 प्रतिशत सीटें आरक्षित थी।
जिसमें से कम से कम पचास साठ की स्ट्रेंथ में लगभग आठ नौ एडमिशन वहाँ पर होने चाहिए थे। लेकिन मैंने वहाँ देखा कि शेड्यूल्ड ट्राइब की सीट पर एक भी एडमिशन नहीं हुआ था। मैं अकेला था और मेरा भी रैंक वहाँ पर सिक्स्थ रैंक था आ, इसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम में। तो मेरा एडमिशन जनरल कैटेगरी में हुआ था। लेकिन शेड्यूल्ड ट्राइब की सीटों पर एक भी एडमिशन नहीं हुआ था क्योंकि उसके लिए फॉर्म ही भरे नहीं गए थे, अप्लाई नहीं किए गए थे। क्योंकि ना तो वो रिसोर्सेज उपलब्ध है, ना वो उस तरह का मार्गदर्शन उपलब्ध है और आ, ना उनके पास वो सोशल कैपिटल है जिससे वो इन सब चीज़ों को एक्सप्लोर कर पाए। तो आज भी शैक्षणिक स्थिति उनकी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो मुझे लगता है कि सबसे पहले हमें आ, उसे मजबूत करना होगा और फिर इसी के साथ साथ बाद में नहीं, इसी के साथ साथ आम्बेडकराइट मूवमेंट को भी मजबूती उसको प्रदान करनी होगी।
तो देखिए, हमारे साथ थे शुभम आहाके, जो कि स्कॉलर है, सोशोलॉजी की अच्छी जानकारी रखते हैं और तगड़ी उनकी पढ़ाई है सोशल सामाजिक विषयों को लेकर और सामाजिक मुद्दों को लेकर। आदिवासी कम्युनिटी के लिए वो लगातार जो है वो बात करते हैं, साथ ही आदिवासी समुदाय की समस्याओं को लेकर भी चिंतन करते हैं। हमारी चर्चाओं में जो चिंतन उन्होंने बताया, जो विचार उन्होंने बताया, जो चिंता उन्होंने आदिवासी कम्युनिटी के लिए जताई है, उसको लेकर आपका क्या ख्याल है, आप क्या सोचते हैं, आ, कितना कितना वाजिब है और कितनी कितनी दिक्कतों का सामना आने वाले समय में आदिवासी कम्युनिटी को करना पड़ेगा, तमाम चीज़ों को लेकर आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बने रहे The Think पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।